bihar में काफ़ी तेज़ी से कोरोना का विस्फोट हुआ है। आपको बता दूं कि लगभग 800 से ज़्यादा लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसको लेके स्वास्थ्य विभाग में काफ़ी ज़्यादा हड़कंप मच चुका है। bihar के दोनों डिप्टी सीएम कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। वहीं bihar सरकार के मंत्री सुनील कुमार भी कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। आपको बता दूं कि आज कैबिनेट की बैठक थी। हालांकि bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समेत तमाम मंत्रियों के एंटीजन और आरटीपीसीआर टेस्ट कराए जा रहे हैं। उसके बाद जो रिपोर्ट्स आएंगे उसी के मुताबिक ये निर्णय लिया जाएगा कि कैबिनेट की बैठक किस तरीके से हो। हालांकि आपको बता दूं कि सूत्र ये बता रहे हैं कि कैबिनेट की बैठक कहीं ना कहीं अब वर्चुअल माध्यम से हो सकती है, क्योंकि लगातार तमाम जो मंत्री और विधायक कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं। ऐसे में bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इन सभी चीज़ों को देखते हुए वर्चुअल तरीके से आज कैबिनेट की बैठक हो सकती है। लेकिन कैबिनेट की बैठक से पहले आपको बता दूं कि bihar की दोनों डिप्टी सीएम रेणु देवी और tarkishore prasad कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। और अभी मेरी मौजूदगी सीएम आवास के बाहर की, ये तस्वीरें सीएम आवास के बाहर की देख सकते हैं किस तरीके से आज, जिस तरीके से पटना की अगर बात कर लूँ तो लगभग 500 से ऊपर लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। वहीं पूरे bihar की बात कर लूँ तो 800 से ऊपर लोग कोरोना पॉजिटिव पाए। और जिस तरीके से लगातार कोरोना के जो आंकड़ों में वृद्धि हो रही है, कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की इन दिनों नींद उड़ चुकी है। क्योंकि अगर बीते साल की बात कर लूँ, जब bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से सब सवाल किए गए थे कि लगातार कोरोना के आंकड़े बढ़ रहे हैं और किस तरीके से bihar में जो इन चीज़ों को रोकथाम लगाया जाए, उस पर bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा था कि अभी हमारे यहाँ उस तरीके के जो केसेज हैं वो नहीं मिल रहे हैं, तो जब लगातार केसेज भरेंगे तो उस पर निर्णय लिया जाएगा। और आपको बता दूं कि कल क्राइसिस मैनेजमेंट की बैठक थी bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ, और कल ये निर्णय ले लिया गया कि शाम रात्रि आठ बजे के बाद नाइट कर्फ्यू रहेगा। वहीं एसेंशियल दुकानों को छोड़ के आठ बजे के बाद सभी दुकानें बंद रहेंगी और लगभग पचास प्रतिशत जो लोग हैं वो सिनेमा हॉल और रेस्टोरेंट, माफ़ कीजिएगा, रेस्टोरेंट में बैठेंगे और सिनेमा हॉल और पार्क, इन सभी चीज़ों को बंद कर दिया गया। और, और आज भी ये कैबिनेट की बैठक थी। हालांकि बैठक को लेके जिस तरीके से मंत्रियों लगातार पॉजिटिव पाए जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कैबिनेट की बैठक पे भी बड़ा ग्रहण लग सकता है, क्योंकि नए साल में ये पहली कैबिनेट की बैठक थी। और अब जिस तरीके से लगातार bihar के दोनों डिप्टी सीएम रेणु, रेणु देवी और tarkishore prasad कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। bihar सरकार के मंत्री मद्य निषेध मंत्री है सुनील कुमार, और खबर ये भी निकल के आ रही है कि bihar सरकार में मंत्री अशोक चौधरी भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो आपको बता दूं कि लगातार मंत्रियों के जो आंकड़े हैं पॉजिटिव केसेस के वो बढ़ते जा रहे हैं। और अब जिस तरीके से आज ये कयास लगाए, आपको बता दूं कि कल की अगर बात कर लूं तो कल भी जेडीयू दफ्तर में भी एक गार्ड समेत पांच अन्य लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। कल जेडीयू दफ्तर को ही बंद कर दिया गया था। और अब bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने छह तारीख से नाइट कर्फ्यू भी लगा दिया है। वहीं एसेंशियल दुकानों की जो खोलने की बात है रात्रि आठ बजे के बाद वही खुले रहेंगे, बाकी अन्य दुकानें आठ बजे के बाद बंद रहेंगे। और अब जिस तरीके से लगातार कोरोना के आंकड़े बढ़ रहे हैं, कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग की इन दिनों नींद उड़ चुकी है। क्योंकि अगर बात कर लूँ पहले की, तो आईएमए हॉल में जब प्रोग्राम चल रहा था उसमें लगातार एनएमसीएच के जो डॉक्टर हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे थे और आंकड़े में लगातार वृद्धि हो रही थी। और अब जिस तरीके से bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह निर्णय ले लिया है कि आ, कुछ चीज़ों पे रोकथाम लगाया जाए ताकि जो वायरस है जो तेज़ी से बढ़ रहा है उसको जल्द से जल्द रोका जा सके। अब देखने वाली बात है कि क्या अब कैबिनेट की आज बैठक में क्या कुछ निर्णय निकलेगा या फिर कैबिनेट की बैठक पूरी तरह से स्थगित हो जाएगी। नहीं, बने रहेगा Live Bihar के साथ। अभी के लिए इतना ही, नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।